पंचायत चुनाव मतलब कि गांव की सरकार। झारखंड में लंबे अंतराल के बाद पंचायत चुनाव हुआ था। पाँच साल की अवधि पूरी हो गई और इसका कार्यकाल जो है तमाम जनप्रतिनिधियों का समाप्त हो गया। एक बार फिर से पंचायत चुनाव की सुगबुगाहट झारखंड में शुरू हुई, लेकिन होते होते चुनाव यह एक बार फिर टल गया है और ये चुनाव कब होगा यह कह पाना और बता पाना शायद अभी मुश्किल है। बहरहाल Capital News पंचायत चुनाव को लेकर, गांव की सरकार को लेकर लगातार आपको जागरूक करता रहा है और पाँच साल गुजर जाने के बाद पंचायतें कितना सशक्त हुई हैं, Capital News पहुंचेगा उन तमाम लोगों के पास और जानेगा कि पाँच साल में गांव का कितना विकास हुआ है, जनप्रतिनिधियों ने क्या क्या किया है। हम पहले जनप्रतिनिधियों से भी मिलेंगे, उसके बाद लोगों तक भी जाएंगे और जानेंगे कि क्या सचमुच पंचायतों को सशक्तिकरण करने के लिए, पंचायतों का विकास करने के लिए जो पंचायत चुनाव किया गया था वह कितना कारगर और सफल हो पाया। खैर, इस बीच हम पहुँचे हैं सदर प्रखंड के जमुने पंचायत में और यहाँ लंबे समय से जनता के बीच रहे, समाज सेवा से जुड़े रहे हमारे साथ सहयोगी मौजूद हैं अजीत मेहता जी। अजीत मेहता जी से हम जानेंगे कि क्या जमुने पंचायत में किस तरीके का विकास हुआ है। वो लगातार इस पंचायत का प्रतिनिधित्व करते रहे हैं। उसके अलावा अगर उनकी बात हम उनकी पत्नी रानो देवी, कुशवाहा रानो देवी की करें तो उन्होंने भी जिला परिषद का चुनाव जीता और पूरे क्षेत्र के साथ और क्षेत्र के लोगों के साथ संपर्क में बने रहे। तो अब जब पाँच साल गुजर गया है, फिर से अजीत मेहता चुनाव की तैयारी शुरू कर रहे हैं। हम बातचीत करेंगे अजीत मेहता जी से। हमारे साथ हैं अजीत मेहता जी, स्वागत है आपका Capital News के इस कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद तमाम Capital News के जो दर्शक हैं, क्योंकि आपका पहल जो है बहुत सराहनीय है, क्योंकि जो भी जनप्रतिनिधि हैं पाँच साल का लेखा जोखा लेने आप पंचायत पहुँचे हैं। आज संजोग से कुशवाहा रानो देवी जिला परिषद सदस्य जिला में नहीं है, इसके चलते हमको प्रतिनिधित्व करने का मौका मिला है। और हमारे जिला परिषद कार्य क्षेत्र जो है नौ पंचायत का था, उसमें मैं बारी बारी से एक एक पंचायत का लेखा जोखा मैं स्पष्ट रूप से रख पाऊंगा। जमुने से मैं आज चालू करता हूं।
जी बिल्कुल।
आज जब झारखंड अलग हुआ तो आदिवासी इलाका दलित परिवार में खासकर खुशी देखने के लिए मिला था, लेकिन खरा नहीं उतरना उतरा। दोनों सरकार बीजेपी और झारखंड मुक्ति मोर्चा एक ही सिक्के के दो पहलू रहे। बत्तीस साल के बाद जब चुनाव हुआ, जब गांव के सरकार तो फिर से खुशी का लहर दौड़ा कि हमारे अब माता पिता लाइन में नहीं लगेंगे वृद्धा पेंशन के लिए, गांव का विकास होगा। लेकिन पहले सरकार ने गांव के सरकार को बेइज्जती करने का भी काम किया। हमारे मुख्यमंत्री जी ने जिला परिषद को दलाल कह के चल गए, बिचौलिया कह के चल गए। और दूसरा सरकार अभी जो तत्काल है, इन्होंने गांव के सरकार को मजबूत करने से पीछे हट गई, चुनाव नहीं कराई, विकास कोसों दूर रहा। लेकिन फिर भी उसके अलावा कुशवाहा रानो देवी के साथ जिला परिषद के जो कर्ता धर्ता हैं उन्होंने सौतेला व्यवहार किया, लेकिन फिर भी कुशवाहा रानो देवी ने निजी खर्च पर कुछ सरकारी फंड लेकर जो भी समस्या रहा पंचायत में उन्होंने काम करने का काम किया। जो उपलब्धि के तौर पर काला पोखराहा गांव है जमुने पंचायत का, उसमें एक ही शमशान घाट है गांव का, जो वहां पर दलित परिवार आदिवासी परिवार जाते हैं। आज़ादी के बाद गांव के सरकार हो चाहे राज्य के सरकार हो, वहां के लोगों ने बहुत दौड़ा, लेकिन कुशवाहा रानो देवी ने उसका बात को समझी और अभी शमशान घाट में शेड निर्माण कराई। उसके अलावा जो पलामू जिला में सरना स्थल आदिवासी परिवार के लोग जो पूजा पाठ करते हैं, भव्य सरना स्थल है आपका काला पोखरा में। हर गुरुवार को हमारे माता बहन सब वहाँ पर पूजा पाठ करने जाती थी। शौचालय की कमी था, जो रानो देवी ने महिला के दर्द को समझी और सरकारी जिला परिषद फंड से ही शौचालय बनाने का वहाँ पर काम किया, जो कभी कोई प्रतिनिधि ने सूद लेने का भी काम नहीं किया था। उसके अलावा भैंसाखुर मंदिर नाम का मोहताज नहीं है, एक प्राचीन मंदिर है, शक्ति से भरा है, खजाना से भी भरा है। वहाँ पर भी शादी ब्याह हजारों साल में होते हैं, मेला भी लगते हैं, वहाँ भी शौचालय की कमी था, रानो देवी ने वहाँ भी शौचालय बनाने के काम किया। उसके अलावा जमुने पंचायत में जर्जर देवी मड़प, जो गांव के खून पसीना के लोग चंदा किए कुछ, और रानो देवी के द्वारा तीन लाख से ज़्यादा रुपया के सहयोग कर कर देवी मड़प को भव्य बनाया गया, ताकि प्रमंडल में वैसा देवी मड़प अभी नहीं मिलेगा। उसके अलावा भैंसाखुर मंदिर का जो तालाब का जो पेंटिंग का काम था, बहुत ही ख़राब स्थिति में था, मरम्मती करा के पेंटिंग भी उसको भी जिला परिषद से कराया गया।
उसके अलावा अभी तक इक्कीस चापाकल जमने पंचायत में कम से कम पचास साल से खराब थे, उसने रानो देवी ने अपने निजी खर्च पर बनाने का काम किया। उसके अलावा अभी जो योजना नया में स्वीकृत है, नमधारी जी के स्कूल के पीछे एक शमशान घाट में सेट निर्माण, सुनील साव के घर के पीछे खाड़ टोला है, वहाँ पर शमशान घाट में शेड निर्माण। उसके अलावा महिला पुल के बगल में एक धुलाई घाट का निर्माण। अभी मटपुरी टोला है काला पोखरा के, वहाँ पर एक पुल टूटा हुआ है, दलित परिवार लोग रहते हैं, पाँच साल से बच्चे लोग स्कूल नहीं जाते हैं, अभी स्वीकृति मिली है, उसका पुल का निर्माण होगा। उसके अलावा राजू राम के घर से नाला तक आपका पी सी सी का निर्माण, देवी मड़प से लेकर आपका शंकर राम के घर तक पी सी सी का निर्माण, जमुने टोला में विजय पाठक के घर से लेके टिकरका रोड तक पी सी सी का निर्माण, पाल टोला में नाली का निर्माण, बहरवा दोहरी में प्रभु साहब के घर से लेकर बस्ती तक पी सी सी का निर्माण, जो तमाम अभी लगभग नौ दस योजना स्वीकृत मिली है जिला परिषद से। उसके अलावा इस पहले देवी मड़प का आपका काला पोखरा में एक देवी मड़प जर्जर स्थिति में था, वहाँ भी मैंने सहयोग करने का काम किया। वहाँ के लोगों ने चंद
ये जो योजनाएं अभी बताएं कि जिसकी स्वीकृति मिली है, इतना देर से क्यों मिला जब कार्यकाल भी समाप्त हो गया, पाँच साल पूरा हो गया, पहले ये योजनाएं क्यों नहीं स्वीकृत हुई थी?
देखिए, पहले फंडिंग की कमी था, अभी सरकार कुछ दी है पैसा, उसमें कुछ पैसा जो मिला बांट के सदस्य को, तो जन उपयोगी योजना था जरूरी, उसको मैंने अनुशंसा रानो देवी के द्वारा किया गया।
अच्छा। तो कुशवाहा रानो देवी का क्षेत्र है मेदिनीनगर उत्तरी का, नौ पंचायतों का इलाका है। अलग अलग क्षेत्रों में घूमने पर यह भी यह आरोप आप पे लगता रहा कि आपका जो फोकस था वो जमुने पंचायत पे था, इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
बता दें आपको कि छः साल का भी कार्यकाल पूरा हुआ है, उसमें दो डेढ़ साल ही मतलब है कि नौ पंचायत का नेतृत्व की रानो देवी, उसके बाद निगम में चल गया। हमारा पंचायत जोड़ रजवाड़ी जब नहीं बचा, तो एक्चुअली जो भी सरकारी फंड जो है खर्च करना है तीनों पंचायत में।
अच्छा।
उसके अलावा जो भी मैंने अभी गुरियाही में रोड बनाए, सिंगना में भी बना, जोड़ में भी बना, बैरिया में भी बना, अपना निजी खर्च अभी देखिए खनवा में भी बना, सड़क तंदुरुस्त हुआ। तो विकास की कमी नहीं है, हम काम किए हैं, लेकिन ये जो आरोप जो है बिल्कुल ही गलत है। और सचमुच जमने पंचायत एक विकास से कोसों दूर रहा है। शहर के तो नज़दीक है, लेकिन वहाँ पर आदिवासी लोग, दलित परिवार, आपका पिछड़ा जाति के लोग हैं, इसलिए जो भी प्रतिनिधि हमेशा छलने का काम किया था। सब जगह विकास है, जमुने पंचायत में जीरो विकास था। आज रानो देवी जिला परिषद बनी तो लोगों को लगा कि जिला परिषद भी एक पद होता था। पहले तो कोई जिला परिषद का नाम और निशान नहीं जानता था कि क्या होता है जिला परिषद।
अजीत जी, आपने लगभग जो विकास कार्य बताएं कि ये किया गया, ये किया गया, आपने अधिक कामों को गिनाया जो आप निजी खर्च से कराए गए। एज ए जिला परिषद जो फंड विकास के लिए आता था, उन पैसों का क्या हुआ, उन पैसों से कहाँ खर्च हुआ, पैसा आया भी कि नहीं आया, इस बारे में आप थोड़ा बताइए।
देखिए, लगभग मैं स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि सरकारी जो पैसा है, उन्होंने काला पोखरा में सरना स्थल में शौचालय बना, भैंसाखुर में शौचालय बना और एक जमुने में नाली का निर्माण हुआ और उसके बाद एक पी सी सी रोड बना।
अच्छा।
फिलहाल अभी स्वीकृति मिली है। उसके पहले आठ रोड आपका बैरिया जोड़ मिला के बना था। आपका हनुमान नगर में एक रोड, बारलोटा में दो रोड, एक रजवाडी में हाई अथी मिडिल स्कूल से लेकर चेड़ी धाम जो नदी किनारे जो अथी है उसके तक भी पी सी सी का निर्माण हुआ। वो सब खर्चे हुए, लेकिन निजी खर्च के जो बात हम बता रहे हैं, जिनमिन समस्या पानी का, क्योंकि हम पानी से परिचित थे कि गरीब के किसी जात के लड़की की शादी में हम पानी टंकी के द्वारा फ्री देते हैं, मरनी जिनी में पानी फ्री देते हैं, कोई धार्मिक कार्यक्रम में पानी फ्री देते हैं। हमेशा सबसे ज़्यादा समस्या उभर के आती थी पानी का, जो हमने वो निर्णय लिया कि नया चापाकल जो हम लोग धसाते हैं उसका मरम्मती नहीं हो पाता, इसके चलते उत्पन्न हो गया। तो हम लोग फैसला किए कि पहले पुराना चापाकल को तंदुरुस्त कर देते हैं, जो जमुने पंचायत में हम आपको गिना देंगे, पूरा क्षेत्र में मिला के दो सौ चापाकल हम रिपेयरिंग करवाए। जमुने में भी हम कंठस्थ याद है हमको कि कहरवा टोली में निजी खर्च पर चापाकल बनाया गया। उसके बाद भैंसाखुर मंदिर में रामराज राम के घर के बगल में, कुम्हार टोला में बनाया गया, खाड़ पर बनाया गया सुनील साहब के घर के बगल में, टाणी पर प्रतिमा देवी के घर के बगल में बनाया गया, बहरवा दोहरी में दिलीप साहब के घर के बगल में बनाया गया। उसके अलावा मटपुरी में छः सात चापाकल और काला पोखरा में दस बारह चापाकल बनाया गया।